गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम तरंग Hindi पाठमाला कक्षा छः का पाठ एक पुनः नया निर्माण करो पढ़ेंगे। यह कविता है जिसके रचयिता द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी हैं। इस कविता में कवि नवयुवकों का आवाहन करते हुए उन्हें नव निर्माण करने को प्रेरित कर रहे हैं। तो आइए कविता के पद्यांशों को पढ़ेंगे और कविता के भावार्थ को समझेंगे। उठो धरा के अमर सपूतो, पुनः नया निर्माण करो। जन जन के जीवन में फिर से नई स्फूर्ति, नव प्राण भरो। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि देश के युवाओं को आवाहन करते हुए कह रहे हैं कि हे मातृभूमि के अमर सपूतों, उठो और अपने देश के नव निर्माण में फिर से जुट जाओ। युगों युगों से गुलामी की जंजीरों में जकड़े रहने के कारण हमारे देशवासियों के मन में निराशा की भावना भर गई है। अतः अपने कर्तव्य का पालन करते हुए देशवासियों में एक बार फिर से आशा की नई किरण भर दो। उनमें एक नई स्फूर्ति अर्थात नई ताजगी एवं नया जीवन का संचार करो, जिससे हर कोई अपने देश के निर्माण में जुट जाए। नया प्रात है, नई बात है, नई किरण है, ज्योति नई, नई उमंगे, नई तरंगे, नई आस है, सांस नई। कवि कहते हैं कि युगों की गुलामी के पश्चात आज हमें आज़ादी मिली है। आज हमारे लिए एक नई सुबह है। यह हमारे लिए नई बात है। किरण भी हमारे लिए नई है, ज्योति भी हमारे लिए नई है। आज हमारे मन में नई उमंगें हैं, नई तरंगें हैं, नई आशाएँ हैं और हमारी ऊर्जा भी नई है। अर्थात आज हमारे पास वह सारी शक्तियाँ हैं जिसका उपयोग करके हम अपने देश को नया रूप प्रदान कर सकते हैं। युग युग के मुरझे सुमनों में नई नई मुस्कान भरो, उठो धरा के अमर सपूतो, पुनः नया निर्माण करो। कवि देश के युवाओं को संबोधित करते हुए कहते हैं कि युगों से गुलामी की जंजीरों में जकड़े होने के कारण आज देशवासियों के मन में निराशा की भावना भर गई है। अतः हे मातृभूमि के अमर सपूतों, उठो और देशवासियों के मन में नवीन उत्साह का संचार करो, क्योंकि तभी हम अपने देश का फिर से नव निर्माण कर सकते हैं। डाल डाल पर बैठ विहग कुछ नए स्वरों में गाते हैं। गुन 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 करते भौरे मस्त हुए मंडराते हैं। कवि कहते हैं कि आज़ादी के बाद प्रकृति में भी परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं। उन सारे परिवर्तन का अवलोकन करके कवि कहते हैं कि डाल डाल पर पक्षी इस स्वतंत्र वातावरण में कुछ नए स्वरों में में आनंद से मधुर गान कर रहे हैं और इसी प्रकार भौरे मस्ती में गुनगुना रहे हैं। नवयुग की नूतन वीणा में नया राग नवगान भरो, उठो धरा के अमर सपूतो पुनः नया निर्माण करो। कवि देश के युवाओं को संबोधित करते हुए कहते हैं कि आज़ादी के बाद के इस नए युग में देश की उन्नति में नए आदर्श और आविष्कार से प्रगति प्रदान करो। अतः हे मातृभूमि के अमर सपूतों, उठो, देश को उन्नत बनाने के लिए पुनः फिर से नव निर्माण में जुट जाओ। कली कली खिल रही इधर, वह फूल फूल मुस्काया है। धरती माँ की आज हो रही नई सुनहरी काया है। कवि कहते हैं कि आज़ादी की प्राप्ति के पश्चात आज ऐसा लग रहा है मानो धरती माँ सज कर एक नए रूप में हमारे समक्ष आ खड़ी हुई है, अर्थात धरती माँ की काया भी सुनहरी लग रही है। नूतन मंगलमयी ध्वनियों से गुंजित जग उद्यान करो, उठो धरा के अमर सपूतो पुनः नया निर्माण करो। कवि देश के युवाओं का आह्वान करते हुए कहते हैं कि आज वह वक्त आ गया है कि हम नवीन एवं मंगलमय गीतों की ध्वनियों से समस्त प्रकृति एवं समस्त उद्यान को गुंजायमान कर दें। अतः हे भारत के अमर सपूतों, उठो, यह उचित समय है कि तुम अपने देश के निर्माण में लग जाओ। सरस्वती का पावन मंदिर, यह संपत्ति तुम्हारी है। तुम में से हर बालक इसका रक्षक और पुजारी है। कवि कहते हैं कि हमारा देश ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में विश्व के किसी भी देश से आगे रहा है। तुम्हारे लिए तुम्हारा देश ज्ञान प्राप्त करने का पवित्र मंदिर के समान है। यहाँ ज्ञान की पुस्तकों की कोई कमी नहीं है। हमारे देश में ज्ञान प्राप्त करने के लिए विदेशों से भी विद्यार्थी आते रहे हैं। यहाँ के शिक्षा के मंदिर पर अब तुम्हारा अपना अधिकार है। अतः अब से इनकी रक्षा की ज़िम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है और तुम ही इसके पुजारी हो। सत सत दीपक जला ज्ञान के नवयुग का आवाहन करो। उठो धरा के अमर सपूतो, पुनः नया निर्माण करो। अतः अपने कर्तव्य का पालन करते हुए तुम्हें ज्ञान के सैकड़ों दीपक प्रज्वलित कर एक नए युग का निर्माण करना है। कहने का तात्पर्य यह है कि अब देश के युवाओं की यह ज़िम्मेदारी है कि वे उन लोगों तक ज्ञान के प्रकाश को फैलाएँ जो अब तक शिक्षा के अभाव में अज्ञानी बने हुए हैं। हमारे लिए शिक्षा इसलिए ज़रूरी है ताकि हम इसके बल पर अपने देश को आज़ाद बनाए रख सकें। कहीं ऐसा ना हो कि शिक्षा के अभाव में हम एक बार फिर से किसी शक्ति के गुलाम हो जाएँ। इस तरह यह कविता यहाँ समाप्त होती है। आशा है आपको यह कविता समझ आई होगी। Thank you.